एक समय की बात है, एक छोटे से गाँव में एक किसान रहता था। उसका नाम रामू था। रामू अपने खेतों में दिन रात मेहनत करता था। वह बहुत गरीब था, लेकिन उसकी मेहनत की वजह से उसकी फसलें अच्छी होती थीं। फिर भी वो अक्सर सोचता था कि उसकी गरीबी का क्या उपाय होगा। एक दिन रामू अपने खेत में काम कर रहा था कि अचानक एक चमकदार रोशनी उसके सामने प्रकट हुई। वो देखता है कि एक परी वहाँ खड़ी है। परी ने मुस्कुराते हुए कहा, रामू, मैं तुम्हारी मदद करने आई हूँ। तुम मेहनत तो खूब करते हो, लेकिन तुम्हें केवल मेहनत से ही नहीं, बल्कि सही दिशा में प्रयास करने की भी जरूरत है। रामू ने परी से पूछा, कैसे? मैं तो केवल खेती करता हूँ। परी ने कहा, मैं तुम्हें तीन अद्भुत बीज दूँगी। अगर तुम इन बीजों को सही तरीके से बोओगे तो तुम्हारे जीवन में खुशहाली आ जाएगी। लेकिन ध्यान रहे, इन बीजों की एक खासियत है, तुम्हें इन्हें प्यार और मेहनत के साथ ही देखभाल करनी होगी। रामू ने परी से तीन बीज लिए और उन्हें अपने खेत में बो दिया। उसने रोज उनकी देखभाल की, उन्हें पानी दिया और उनसे बातें की। कुछ ही दिनों में बीजों से अद्भुत पेड़ उग आए। इन पेड़ों पर फल भी बहुत खास थे। ये फल सुनहरे और मीठे थे। गाँव के लोग उस पेड़ के बारे में सुनकर वहाँ आने लगे। रामू ने सभी को इन फलों को बांट दिया। सभी लोग खुश हो गए और रामू की प्रशंसा की। धीरे धीरे उसकी फसलें और भी अधिक बढ़ने लगी और उसे अच्छी कमाई होने लगी। रामू ने अपनी मेहनत और परी की दी हुई सीख की बदौलत न केवल अपनी गरीबी दूर की, बल्कि गाँव के अन्य किसानों की भी मदद की। उसने उन्हें भी प्यार और मेहनत से अपनी फसलें उगाने की प्रेरणा दी।